Okay so Poco F5 मैं यूज़ कर रहा हूँ, पाँच दिनों से ज़्यादा हो चुका है मुझे। इस वीडियो में स्मार्टफोन के बारे में बताऊंगा, अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा। लेना है नहीं लेना है वो आपके ऊपर है, अपने रिस्क पे लेना। किसी का भी वीडियो देख के स्मार्टफोन पोको का तो परचेज मत करना। सो, अगर बॉक्स कंटेंट का बताऊँ तो बॉक्स में आपको सब कुछ मिलता है। टीपीयू केस मिल जाता है, screen protector pre applied मिल जाता है, सिम इजेक्टर पिन मिल जाता है, कुछ बुकलेट्स मिल जाते हैं, सिक्सटी सेवन what का चार्जर मिल जाता है and type C to type A cable भी देखने के लिए मिल जाता है। बस मदरबोर्ड एक्स्ट्रा आपको देखने के लिए नहीं मिलता है। Poco F5 के लिए कोई भी accessories ढूंढ रहे हैं, अच्छे बैक कवर्स ऑलरेडी आ चुके हैं रिग गियर की तरफ से। अमेजन का लिंक मैंने डाला हुआ है रिग गियर के हर एक बैक कवर का। And ultra clear screen protector front and back के लिए एंड स्किन्स वगैरह का भी लिंक मैंने डाला हुआ है। लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट करोगे हार्ट मिलेगा, हर एक कमेंट का आंसर भी मिलेगा। डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में अगर बताएं तो मैंने तो ये स्नो स्टॉप व्हाइट कलर में लिया है एंड ये I think सबसे बेस्ट कलर है। ब्लैक कलर भी ले सकते हो, कार्बन फाइबर टेक्सचर आता है वहाँ पर, बट वो भी ग्लॉसी है, ये भी ग्लॉसी मिलता है। एक ब्लू कलर आता है वो मैट फिनिश में है, तो अगर मैट फिनिश चाहिए तो वो ले सकते हैं। जो कैमरा मॉड्यूल है वो बहुत बढ़िया बना है, जो रिंग है उसके अराउंड वो बहुत ही बढ़िया लगता है। इन हैंड फीलिंग 180 ग्राम का यहाँ पर है। अगर फिजिकल ओवरव्यू की बात करूँ तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज 3.5 एमएम का गड्ढा मिल जाता है। टॉप में भी आपको स्पीकर ग्रिल है, बॉटम में स्पीकर ग्रिल मिल जाता है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी माइक्रोफोन्स है एंड यहाँ पर आईआर ब्लास्टर भी मिल जाता है। POLED display का इस्तेमाल किया गया, पर अभी भी यहाँ पर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है। अब बहुत हो चुका है, I think ये बहुत बड़ा एक डाउनग्रेड फील होता है। पीछे का जब पैटर्न आप देखते हो 180 ग्राम का वेट है एंड बहुत बढ़िया इन हैंड फीलिंग के साथ भी आता है। अगर फॉर्म फैक्टर की बात करूँ तो यहाँ पर 6.7 इंच का डिस्प्ले डाला हुआ है, जो कि बहुत बड़ा डिस्प्ले है, बट सरप्राइजिंगली ये डिवाइस छोटा फील होता है। नॉर्मली जो Xiaomi या पोको के 6.7 इंच का डिवाइस है तो ज्यादा हाथ में बड़ा फील होता है ना, बट ये छोटा फील होता है। I think जो POLED display का इस्तेमाल किया गया उसकी वजह से इतना पतला बेजल्स भी अचीव कर पाए हैं एंड ये जो फॉर्म फैक्टर अचीव कर पाए हैं उस वजह से, एंड वो हल्का भी इस वजह से है। POLED display जो है थोड़े से हल्के आते हैं। तो पीछे का जब पैटर्न बनता है व्हाइट कलर में स्पेशली वो बहुत बढ़िया दिखता है एंड फिर आप पोको का लोगो देखते हैं, आपको फील होता है या क्या। सो नेक्स्ट डिस्प्ले के बारे में आपको बताते हैं। तो डिस्प्ले यहाँ पर बहुत कमाल का यूज किया गया है। तो यहाँ पर POLED display है, पंच होल के साथ ये आता है एंड ये पूरा फ्रेम के साथ इन्फ्यूज्ड है। अलग से कोई ब्लैक बॉर्डर एलिवेटेड आपको स्क्रीन देखने के लिए नहीं मिलता है, फ्रेम के साथ पूरा इन्फ्यूज्ड है, पूरा फ्लैट डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है। इस तरीके का डिस्प्ले आपको आईफोन में या नथिंग में देखने के लिए मिला है। एंड जो बेजल्स हैं इतने पतले हैं, पूरा सिमेट्रिकल बेजल देखने के लिए मिलता है एंड बहुत ही ज्यादा एज टू एज ये चला गया है। I think जो फ्लैट डिस्प्ले मैं अब तक इस्तेमाल करते आ रहा हूँ, नथिंग के बाद नथिंग से भी बेटर डिस्प्ले यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा है। ये हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। यहाँ पर नाइनटी ट्वेंटी हर्ट्ज का पी डब्ल्यू एम डिमिंग भी देखने के लिए मिलता है। तो फ्लिकरिंग रात में जब कंटेंट देखेंगे तो आंखों में इतना ज्यादा चुभेगा नहीं। आंखों से अगर आपके आंखों से पानी आता है, एमोलेड डिस्प्ले में फ्लिकरिंग इशू आती है, तो ये, उसके साथ ये जो है थोड़ा सा रिड्यूस हो जाएगा। जैसे कि हमने ये रियलमी के टेन प्रो प्लस में भी देखा था, वहां पर ट्वेंटी वन सिक्सटी हर्ट्ज का पी डब्ल्यू एम डिमिंग था, यहाँ पर नाइनटीन ट्वेंटी का है। बट I think ये आंखों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है ये वाला display. H D R ten plus certified है, नेटफ्लिक्स में भी वो सर्टिफिकेशन दिखता है एंड ये dolby vision भी सर्टिफाइड है। Poco F5 में आपको 12 बिट का एमोलेड डिस्प्ले मिल रहा है या OLED display मिल रहा है, तो 10 बिट सपोर्ट करता है जो चिपसेट है seven plus gen two, but ये सॉफ्टवेयर से दो बिट एक्स्ट्रा दे रहे हैं, पता नहीं कैसे, पता तो कुछ नहीं चलता है, बट 12 बिट का है। थाउजेंड निट्स का पीक ब्राइटनेस आपको देखने के लिए मिलता है, तो आउटडोर विजिबिलिटी बहुत अच्छा है। एंड जितना भी मैंने कंटेंट इसमें देखा, कमाल का डिस्प्ले है। Four K sixty F P S H D R videos कुछ भी अटक वटक के नहीं चलती है, एकदम स्मूथ आपको देखने के लिए मिलेगा। एंड मैं ये पी थ्री सिनेमैटिक मोड में डिस्प्ले इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो उसका जो कंटेंट व्यूइंग का एक्सपीरियंस है विद डुअल स्टीरियो स्पीकर्स वो बहुत अच्छा निकल के आता है। सो नेक्स्ट बात करेंगे इसके परफॉर्मेंस के बारे में। तो इसका परफॉर्मेंस सबसे बड़ा पॉजिटिव है इस वाले डिवाइस का। यहाँ पर फोर नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे based T S M C made Snapdragon का सेवन प्लस जेन टू देखने के लिए मिलता है, जो कि ऑलमोस्ट अ मिलियन स्कोर करता है एन टू टू में। एंड गीक बेंच स्कोर भी आप देख सकते हैं। सीपीयू थ्रॉटलिंग में थोड़ा बहुत मुझे डिसअपॉइंटमेंट लगा, जहाँ पर ये पूरा येलो ग्राफ दिखा रहा था एंड सेवेंटी परसेंट तक थ्रॉटल कर रहा था। बट जो एवरेज जिप स्कोर थे वो ढाई लाख का ऊपर ये दिखा रहा था। एंड इसका पावर फील होता है, जब आप इस डिवाइस को यूज करोगे डे टू डे टास्क में ना, बहुत ही ज्यादा पावरफुल फील होता है। ऐप ओपनिंग स्पीड वगैरह हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज के साथ यूआई में जब नेविगेट करने वाले हैं, जब आप रैम मैनेजमेंट देखेंगे तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। मैंने इसे कंपेयर किया वी ट्वेंटी सेवन के साथ साइड बाई साइड, इसने नाइन्टी नाइन परसेंट ऐप्स को जो है पहले ओपन किया एंड जो है इसका रैम मैनेजमेंट भी बेटर था। एंड ये वाला प्रोसेसर जो है U F S three point one and L P D D R five RAM के साथ भी आता है। एंड मैंने आपको बताया कि एट टू फिफ्टी सिक्स इसका बेस वेरिएंट मिल जाता है। एंड जब आप इसे हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ इस्तेमाल करोगे तो सारे थर्ड पार्टी ऐप्स में आप उसे हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज तक पुश कर सकते हो। वैसे नॉर्मली बाय डिफॉल्ट सब में ही हंड्रेड ट्वेंटी एफ पी एस का चलता है या रिफ्रेश रेट का चलता है, बट अगर कुछ नहीं चल रहा है आप सेटिंग्स में जाके उसे भी जो है हंड्रेड ट्वेंटी कर सकते हैं। तो एक बहुत ही पावरफुल डिवाइस है एंड सारे गेम जो है आप एकदम टॉप सेटिंग्स में चला सकते हैं। यहाँ पर एच डी आर एक्सट्रीम में आपको पबजी चल जाएगा। अभी पबजी का गेम प्ले दिखा नहीं पा रहा हूँ, बट मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड किया था। ये इवन हंड्रेड ट्वेंटी एफ पी एस में पबजी को चला सकता है। आपको खाली एक चीज़ ये करना है कि आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देना है एंड फिर आप जब गेम प्ले करोगे बी जी एम आई में, मैंने खुद देखा है कि हाँ यहाँ पर हंड्रेड ट्वेंटी एफ पी एस पे चलता है। आप जाके हर्ष गेमर का भी वीडियो देख सकते हैं, वहीं से मुझे पता चला। तो यहाँ पर बी जी एम आई के लिए तो ये गॉड डिवाइस है। एंड मैंने यहाँ पर कॉल ऑफ ड्यूटी भी खेला एंड कॉल ऑफ ड्यूटी भी यहाँ पर बहुत बढ़िया चलता है। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट एक्सट्रीम सेटिंग में, मैक्स आउट सेटिंग्स में आप कॉल ऑफ ड्यूटी प्ले कर सकते हैं। इवन अगर आप पबजी न्यू स्टेट खेलते हैं तो वहां पर भी आपको नाइन्टी एफ पी एस का ऑप्शन देखने के लिए अभी के लिए मिल रहा है। तो गेमिंग के लिए तो ये बीस्ट डिवाइस है। अगर आपको गेमिंग करना है, ये जो चिपसेट है यहाँ पर गेमिंग के लिए ही बना हुआ है, जहाँ पर ये बहुत ज़्यादा हीटिंग इशू गेमिंग के दौरान तो मुझे देखने के लिए नहीं मिली है। थोड़ा बहुत वार्म हो जाता है पीछे से। नॉर्मली आप इसके परफॉर्मेंस को जो है स्नैपड्रैगन का एट प्लस जेन वन या एट जेन वन से भी कंपेयर कर सकते हैं। तो उस तरीके का पावरफुल डिवाइस ये है, बट ये अंडर थर्टी थाउजेंड आपको मिल रहा है। तो गेमर्स के लिए तो भाई पैराडाइज है। नेक्स्ट कुछ छोटी चीजों के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर फाइव जी के सारे बैंड्स मिल जाते हैं। आई थिंक बारह या तेरह फाइव जी के बैंड्स आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर डुअल स्टीरियो स्पीकर का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, सिक्सटी फोर्टी का रेशियो मिल जाता है। हैप्टिक फीडबैक यहाँ पर बहुत ही बढ़िया नेक्स्ट लेवल का मिल जाता है। एंड यहाँ पर प्रॉक्सिमिटी सेंसर आपको डेडिकेटेड देखने के लिए मिल जाता है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है कि ऐसा नहीं है कि मोशन में सेंस होगा। I R blaster आपको देखने के लिए मिल जाता है, आपको थ्री पॉइंट फाइव एमएम का गड्ढा देखने के लिए मिल जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं इसके कैमरा के बारे में, जो कि आई थिंक इसका एक डाउन ग्रेड है। कैमरा जो है यहाँ पर है, आपको ओमनी विजन का सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का ओआईएस कैमरा मिल जाता है, एट मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड, दो मेगापिक्सल का बेकार का, फ्रंट में सिक्सटीन मेगापिक्सल मिल जाता है। एंड आप सैंपल्स वगैरह देख सकते हो, मैंने ऑलरेडी इसे वी ट्वेंटी सेवन के साथ कंपेयर किया है। तो वी ट्वेंटी सेवन का कैमरा बहुत ही नेक्स्ट लेवल का चला जाता है compare to this one, but ऐसा नहीं है कि ये बहुत ही बेकार कैमरा है। कलर्स वगैरह थोड़ा सा ओवर सैचुरेट करता है, स्पेशली जो रेड कलर है वो पूरा ब्लीड करवा देता है कभी कभी, एंड कभी कभी ठीक भी ले लेता है, तो बहुत ज़्यादा इनकंसिस्टेंसी देखने के लिए मिलती है। एंड इसका एच डी आर में बहुत ज़्यादा सीरियस इशू है। एंड ये वाला सेम इशू मैंने देखा था रेडमी के नोट ट्वेल्व प्रो में। अभी एच डी आर के साथ क्या दिक्कत है मी में विथ MIUI thirteen या फोर्टीन में तो आप पुश नहीं कर सकते हो। आप ऐसा नहीं कर सकते कि एचडीआर हमेशा ऑन रहे। पहले के MIUI में होता था, अभी ये ऑटो एचडीआर में है। Redmi Note 12 Pro के साथ भी मैंने देखा था कि ऑटो एचडीआर काम नहीं करता है बिल्कुल भी। एंड कभी भी कभी कभी करता है एंड कभी कभी मोस्ट ऑफ़ द टाइम नहीं करता है। तो ऐसा नहीं कि हमेशा नहीं करेगा। मैंने वही कहा कि बहुत ज़्यादा इनकंसिस्टेंट है। तो जब मैं सन के ऊपर जब फोकस करने की कोशिश कर रहा हूँ, तब एचडीआर काम करना चाहिए बट यहाँ पर तब काम नहीं करता है। जब मैं नीचे की ओर फोकस कर रहा हूँ, जहाँ पर एचडीआर नहीं भी होगा तो चलेगा, वहाँ पर एचडीआर ऑन हो जाता है। एंड जैसे मैं फिर से सन के ऊपर पॉइंट आउट कर रहा हूँ तो फिर से वो एचडीआर बंद हो जाता है। बट ऐसा नहीं है कि ये हमेशा ऐसा होता है। कभी कभी मैंने देखा कि एचडीआर जो है स्टेबल रहता है जब मैं सन में फोकस कर रहा हूँ। तो बात यही है, जब आप पोर्ट्रेट मोड वगैरह लेंगे या आप नॉर्मल इमेजेस भी शूट करोगे तो पीछे का पूरा ब्लोन आउट हो जाता है। वो फ्रंट सेल्फी में भी देखने के लिए मिलता है। एंड पोर्ट्रेट मोड तो और भी बेकार दिख रहा है क्योंकि बाई डिफ़ॉल्ट में वहाँ पर एफ़ टू पॉइंट ओ पे पोर्ट्रेट मोड ये ले रहा है। अगर आप बाद में जाके उसे एडिट करके एफ़ फोर पॉइंट ओ पे या एफ़ फाइव पॉइंट ओ पे डाल दोगे, तब वो पोर्ट्रेट अच्छा निकल के आ रहा है। बट बाई डिफ़ॉल्ट पता नहीं क्यों एफ़ टू पॉइंट ओ पे ले रहा है। अगर बाई डिफ़ॉल्ट फोर पॉइंट ज़ीरो पे लेता, तब अच्छा जो है यहाँ पर इतना ज़्यादा आर्टिफिशियल ब्लर आपको देखने के लिए नहीं मिलता है एंड इमेजेस थोड़ी सी अच्छी लगती। बट फिर से बात हुई है कि पीछे का तो ओवर ब्लोन कर रहा है। तो पीछे का एचडीआर कभी कभी काम करता है कभी कभी नहीं करता है। तो यही देखने के लिए मिलता है। तो इनकंसिस्टेंट है, बाकी आप इमेजेस वगैरह देख लो। front camera भी वही मैंने कहा कि डिटेलिंग वगैरह अच्छी मिल जाती है। I mean rear camera की भी डिटेलिंग वगैरह अच्छी मिल जाती है बट एचडीआर का एक सीरियस इशू देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं तो मैंने 5G में इसे इस्तेमाल किया तो 5G बहुत टकाटक चलता है। 5G का जो स्पीड है इंडोर स्पीड भी आप देख सकते हैं। वैसे मेरे हिसाब से ये वाला स्पीड मैक्सिमम मुझे मिल रहा है, जितना भी मैंने स्मार्टफ़ोन 5G के साथ अभी तक इस्तेमाल किया है। एंड 5G के साथ तो अच्छा चल तो रहा था बट यहाँ पर एक दिक्कत आई है कि 5000 थाउज़ेंड मिली की जो बैटरी बैकअप है वो अच्छी मुझे नहीं मिली। पूरा दिन का बैटरी बैकअप नहीं था। लास्ट के थर्टी परसेंट बहुत जल्दी धड़ाधड़ ड्रेन हो रहा था। तो मैंने तो अपडेट भी नहीं किया, एक अपडेट भी आया है अप्रैल का जो सिक्योरिटी पैच आया है, मैंने तो करा नहीं, मुझे नहीं करना है। पोको के कोई भी स्मार्टफ़ोन या जो है शाओमी का मैं अभी जो रिव्यू करता हूँ ना, मैं अपडेट बिल्कुल भी नहीं करता। आउट ऑफ़ द बॉक्स जो आता है उसी के ऊपर करता हूँ, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। एंड जो चार्जिंग स्पीड है वो सही है, अंडर फिफ्टी मिनट में ये जो है चार्ज कर देता है सिक्सटी सेवन what का जो चार्जर है। नेक्स्ट सॉफ्टवेयर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर MIUI fourteen with Android thirteen out of the box मिलता है। दो ईयर का मिलेगा, चौदह एंड पंद्रह आपको मिलेगा, but I think three plus four होना चाहिए। तीस हज़ार का एक स्मार्टफोन जब आप परचेस कर रहे हो, सैमसंग देता है फोर प्लस फाइव का ए सीरीज में, या नॉर्मली अंडर ट्वेंटी थाउजेंड भी वो टू प्लस फोर का दे रहे हैं, तो I think three plus four का एक तीस हज़ार का स्मार्टफोन अभी सब ब्रांड को देना चाहिए। सॉफ्टवेयर इसका MIUI के बारे में क्या बताएं, MIUI मेरा फेवरेट यूआई कभी नहीं है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने में आपको डर लगेगा क्योंकि पोको का स्मार्टफोन है, तो नहीं करोगे तो अच्छा है। आउट ऑफ द बॉक्स जो मिल रहा है आई थिंक सही है। बाकी यहाँ पर ज्यादा बग्स वगैरह फील नहीं होते हैं, बहुत ज्यादा स्मूथ यूआई लगता है because of the processor. Snapdragon seven plus gen two की वजह से बहुत ही ज्यादा सुपर फास्ट फील होता है एंड कुछ भी बग्स वगैरह ऐसा नोटिस ही नहीं होता है, क्योंकि इतना ज्यादा पावरफुल एक डिवाइस है, इतना ज्यादा flagship लेवल आपको एक्सपीरियंस इस वाले डिवाइस के साथ मिलेगा। तो अगर मैं कंक्लूड करना चाहूँ, यहाँ पर बहुत बढ़िया जो है डिस्प्ले आपको मिल जाता है। एक flagship I think तीस चालीस हजार का भी स्मार्टफोन में आई थिंक इस तरीके का डिस्प्ले आपको नहीं मिलेगा। डुअल स्टीरियो स्पीकर मिल जाते हैं, हैप्टिक फीडबैक अच्छा देखने के लिए मिल जाता है, प्रोसेसर कमाल का देखने के लिए मिलता है। इस प्राइस में seven plus gen two I think अगर दूसरे ब्रांड्स भी देने लग जाए तो I think experience जो है स्पेशली जो गेमर्स है उनको बहुत बढ़िया फील होने वाला है। अगर गेमर नहीं भी है तो भी आपको जो पावर फील होगा इस वाले डिवाइस के साथ वो नेक्स्ट लेवल आपको जो है एक एक्सपीरियंस देने वाला है। कैमरा इसका मैंने कहा कि एक हिट और मिस है, आपको इनकंसिस्टेंट फील होगा, एवरेज फील होगा। अंडर थर्टी थाउजेंड आप इस तरीके का कैमरा डिजर्व नहीं करते हैं, बट फिर ये है कि आपको एक स्मार्टफोन में सब कुछ थोड़ी ना मिल सकता है, कुछ तो आपको इधर उधर का मिलेगा। तो पोको F5 मुझे तो बहुत अच्छा लगा, बट मैं रिकमेंड किसी को नहीं कर सकता क्योंकि मेरा भी गया हुआ है, मेरा भी Poco X three Pro dead हुआ है, मेरा खुद का नहीं, बट मैंने रिलेटिव को बताया था कि आप ये वाला स्मार्टफोन ले सकते हैं, उन्होंने लिया, डेढ़ दो साल बाद वो चला गया। मैंने ट्विटर में जाके बताया, बारह तेरह हजार मांग रहे थे, फिर उन्होंने जो है लोकल शॉप से जो दो तीन हजार का उसे बना लिया। तो इस तरीके का एक्सपीरियंस जब ऐसा होता है किसी के साथ तो मुझे लगता है कि मेरी वजह से ये हुआ है क्योंकि मैंने रिकमेंड किया था। तो मैं तो पोको का कोई भी स्मार्टफोन रिकमेंड नहीं करने वाला हूँ जब तक सब कुछ सुधर ना जाए या बॉक्स में एक्स्ट्रा मदरबोर्ड ना मिलने लग जाए, तब तक तो मैं रिकमेंड नहीं कर सकता। लेना है अपने रिस्क पे लेना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट कर सकते हो, हर एक कमेंट को हार्ट मिलेगा एंड आंसर भी मिलेगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए।